क्या है ये आरबीआई का सीक्रेट मिशन और क्यों आरबीआई बैंक ऑफ इंग्लैंड से 102 टन सोना वापस लेकर आया है? इससे पहले भी आरबीआई अपना सोना वापस लेके आया था, इसका रीज़न क्या है? आज का सेशन सिर्फ इस बारे में नहीं है कि रीज़न क्या है और क्यों आरबीआई ऐसा कर रहा है, बल्कि very very important today session is क्योंकि आज मैं आपको ये भी बताने वाली हूँ कि जो भी आप आर्टिकल्स पढ़ते हैं, एडिटोरियल्स पढ़ते हैं, ओपिनियंस पढ़ते हैं, उनको पढ़ के आप नोट्स कैसे बना सकते हैं। इसीलिए आज मैं पीपीटी से नहीं, मैं डायरेक्ट आर्टिकल से आपको करवाऊंगी, ताकि आर्टिकल में क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं और पूरे पैराग्राफ को आप एक लाइन में कन्वर्ट करके अपने कॉपी में नोट्स कैसे बना सकते हो ये भी बताऊंगी। So today session is going to be super duper productive. जल्दी से एक बार सेशन को ज्वाइन कर लो और मुझे बता दीजिए if everything is good and शुरू करते हैं आज का सेशन। अगर आप चैनल पर नए हैं, make sure you subscribe to the channel ताकि इस तरीके के वीडियोस आपको मिलते रहें और वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा ताकि यूट्यूब इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचा सके। Let's get started, शुरू करते हैं। आरबीआई का सीक्रेट मिशन, जहां पर सरकार, जहां पर आरबीआई जो है 102 टन सोना बैंक ऑफ इंग्लैंड में जो हमारा रखा हुआ था उसको लेकर आई है। मुझे हेडलाइन से क्लियर हो गया कि क्या एग्जैक्टली हुआ है। अब इसका क्वेश्चन आपके दिमाग में आना चाहिए कि क्यों हुआ है ऐसा, आरबीआई ने ऐसा क्यों किया है। ठीक है, ओके, वो समझेंगे, बट उससे पहले कुछ फैक्ट्स देख लेते हैं। आरबीआई, आप सबको पता है कि जैसे हम लोग हम लोग के लिए सोना इतना इंपॉर्टेंट होता है, आरबीआई के लिए भी काफ़ी ज़्यादा सोना इंपॉर्टेंट है। तो आरबीआई भी जो है यहाँ पर 102 टन सोना बैंक ऑफ इंग्लैंड में, लंदन में जो हमारा रखा हुआ था उसको हम वापस ले आए हैं। ठीक है, मुझे फैक्ट क्लियर हो गया है। ठीक है, अब क्वेश्चन जो फैक्ट होते हैं वो वाले क्वेश्चन आते हैं हमारे प्रीलिम से। ठीक है, अब आप चाहो तो इस फैक्ट को भी लिख सकते हो, there is no harm. ठीक है, अब नोट्स कैसे बनाने हैं देखिए, आप कॉपी पेन लेंगे और यहाँ पर टॉपिक हेडलाइन डालेंगे। ठीक है, आरबीआई शॉर्ट फॉर्म में लिखेंगे, ब्रिंग्स 102 टन सोना gold from Bank of England. अब ये तो हो गया हमारा हेडलाइन, ठीक है, ये हमारा हो गया जो मे बी प्रीलिम्स में काम आ सकता है। ठीक है, अब इसके नीचे हम टेक्निकलिटीज लिखेंगे जो भी आर्टिकल में दी हुई है, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो हम अपने मेंस में लिख सकते हैं। ठीक है, चलो वापस आते हैं, एक लाइन लिख ली हमने, let's get, अब दोबारा पढ़ते हैं। According to the RBI latest foreign exchange reserve, हम सब ने आरबीआई का फॉरेक्स रिजर्व के बारे में सुना होगा, जहां पर सोना एक बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होता है। फॉरेक्स रिजर्व में बहुत सारी चीजें हैं, let's say मैं आपको बता देती हूँ। फॉरेक्स रिजर्व हमारा आरबीआई मेंटेन करता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है किसी भी देश के लिए, और इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं। सबसे ज़्यादा इसमें फॉर फॉरेन करेंसी एसेट्स होते हैं, यानी विदेशी मुद्राएं आप जिसको बोल लो, एग्जाम्पल के तौर पर डॉलर हो गया। फिर इसमें गोल्ड होता है, very very important and very very stable, ठीक है। उसके बाद एसडीआर होते हैं, यानी स्पेशल ड्राइंग राइट्स आरबीआई जो है मेंटेन करके रखता है। स्पेशल ड्राइंग राइट्स जो हैं वो आईएमएफ के इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं। उसके बाद आरटीपी होता है, रिजर्व ट्रांच पोजीशन, ये भी आईएमएफ से रिलेटेड होता है। सो ये जो है ये हमारे फॉरेक्स में होते हैं। आज हम बात कर रहे हैं गोल्ड की। अब ये जो सोना है ये हमारा ही सोना था, बस हम जो है जैसे अपने घरों में भी हम ऐसा करते हैं कि जब बहुत ज़्यादा सोना होता है तो बैंक के लॉकर में रखा है, उसको घर में नहीं रख के रखते क्योंकि सिक्योरिटी रीजंस होते हैं। सिमिलरली आरबीआई के पास भी सिक्योरिटी रीजंस थे कि जितना भी आरबीआई के पास सोना है, है वो हमारा ही सोना, बस हमने जो है बैंक ऑफ इंग्लैंड में रखा हुआ था कि जी सेफ्टी कंसर्न्स की वजह से। और देखो सेफ्टी कंसर्न्स की वजह से ही हम उसको वापस भी लेके आए हैं, ठीक है। सेफ्टी कंसर्न्स की वजह से वहाँ रखा था, सेफ्टी कंसर्न की वजह से उसको वापस भी लेके आए हैं। समझ लेते हैं क्या है। <clears throat> Okay, so the central bank held 855 ton of gold. अब this is important for your prelims. ये 855 ton of gold, तो यानी यहाँ पर मैं 855 टन गोल्ड टोटल ऐसे करके लिख लूंगी, तो यानी मुझे पता चल गया कि हमारे देश में मेरे फॉरेक्स में कितना गोल्ड है, ठीक है। दिस डेवलपमेंट, अच्छा इसमें से with over half 510 ton now stored domestically, यानी अब लाने के बाद हमारे पास जो टोटल है अभी वो 510 टन हो गया है। अभी भी कुछ सोना हमारा बाहर रखा हुआ है, धीरे धीरे करके हम अपना ऑलमोस्ट सारा सोना वापस लेकर आ रहे हैं। This development reflects a broader ongoing effort by RBI and Indian government to protect the nation gold reserve from potential risk abroad. बाहर जो है कहते हैं जी रिस्क है, मैंने बोला ना सिक्योरिटी ही कंसर्न था कि बाहर रखा था और सिक्योरिटी ही कंसर्न है कि हम उसको वापस लेकर आ रहे हैं। इससे पहले भी ऐसा हुआ कि रशिया का कुछ जो है एसेट रखा हुआ था यूएसए में, यूएसए ने उसको फ्रीज कर दिया, दिया ही नहीं वापस, ठीक है। तो जियोपॉलिटिकल खतरा होता है बाहर, अपने हम बाहर के देशों पर नहीं विश्वास कर सकते, इंटरेस्ट का खेल होता है, कब कौन पलट जाए हमें नहीं पता। So we are bringing our assets back. <clears throat> Okay, since September 2022, RBI has quietly bought back to quietly, quietly bought back, quietly बड़ा इंटरेस्टिंग शब्द है, 214 टन का सोना driven by the need to safeguard holdings वगैरह वगैरह, जियोपॉलिटिकल अनसर्टेनिटीज हैं जिसकी वजह से हम पिछले एक साल, एक डेढ़ साल में जो है इतना टन सोना वापस लेकर आए हैं। Okay, in a carefully planned secret mission, इसको देख रहे हो आप सीक्रेट मिशन, क्योंकि पता नहीं था, पहले आरबीआई ने अनाउंस नहीं किया कि हम इतना सोना लेकर आ रहे हैं, अचानक से बस न्यूज आई कि जी ले आए हम, ठीक है। Okay, सिक्योरिटी, uh, अच्छे सिक्योरिटी से हम लेकर आए हैं, ठीक है, मैंने ये पढ़ लिया, इसमें कुछ एसेट आपका है नहीं जो एग्जाम में आ सकता है। आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन आता है, why central bank like RBI buy gold? This is the question कि सेंट्रल बैंक्स, और जरूर ये नहीं है कि हमारा ही सेंट्रल बैंक, पूरी दुनिया के सेंट्रल बैंक आरबीआई जैसे गोल्ड खरीदते ही क्यों हैं? ऐसा क्या है गोल्ड में? दिस इज योर क्वेश्चन जो मेंस में इंपॉर्टेंट है, दिस इज योर क्वेश्चन जो इंटरव्यू के लिए इंपॉर्टेंट है। डायरेक्टली पूछेंगे कि गोल्ड हम लेके आए थे, why do you think gold is important, क्यों लेकर आ रहे हैं हम गोल्ड? ठीक है, now listen, central bank globally including RBI view gold as a fundamental asset to diversify and strengthen their reserve. अपने रिजर्व को और मजबूत करने के लिए हम सोना जो है लेकर आते हैं, मतलब सोना जो, सोना जो है रखते हैं अपने पास। Gold provides protection against currency fluctuation. मैंने अभी आपको क्या बोला? मैंने आपको बोला कि हमारे करेंसी, हमारे जो एसेट्स होते हैं उसमें हमारे पास फॉरेन करेंसी एसेट्स है जिसमें डॉलर है और तमाम हमारी करेंसीज हैं। तो करेंसी तो फ्लक्चुएट होती रहती है, कभी गिरती है कभी उठती है। गोल्ड के साथ ये फ्लक्चुएशन वाला सीन नहीं होता है, गोल्ड रिलेटिवली स्टेबल होता है। तो ये स्टेबिलिटी के लिए वन रीजन इज स्टेबिलिटी. तो क्या हम लिख लें इसको? बिल्कुल लिख लेते हैं, गोल्ड इज मोर स्टेबल. ठीक है, इससे मुझे एक रीजन आ जाएगा जो मैं अपने मेंस में यूज कर सकती हूँ। चलिए ओके, <clears throat> करेंसी फ्लक्चुएशन कम होता है, इकोनॉमिक शॉक से बच सकते हैं, ठीक है, ओके। अनलाइक पेपर करेंसी जैसे हमारा रुपी है, gold hold universal appeal and is often to seen a safe haven investment. एक अच्छा इन्वेस्टमेंट है, फ्लक्चुएशन कम है, स्टेबिलिटी ज्यादा है। Particularly during periods of financial instability और मार्केट वॉलेटिलिटी के टाइम पे गोल्ड बड़ा काम आता है। बाय होल्डिंग गोल्ड जितने भी सेंट्रल बैंक्स हैं not only gain a valuable hedge against the uncertainty, मतलब एक हेज होता है, हेज मतलब एक, मतलब अगर हम गिर रहे हैं तो एक कुशन की तरह काम करता है, बट इसके साथ साथ इकोनॉमिक क्रेडिबिलिटी और बेसिकली अगर बाहर के लोगों को ये पता चले कि जी इस देश में फॉरेक्स में इतना गोल्ड है तो कॉन्फिडेंस भी आता है इन्वेस्टर्स में। This is again a very important point, increases confidence of investors. लिख लो फटाफट, ठीक है, इट इंक्रीजेस. हमेशा नोट्स हम शॉर्ट फॉर्म में बनाते हैं तो इंक्रीज को I N C R मत लिखो, इंक्रीज का साइन लगाओ, increases the credibility, credibility of investors. ठीक है, पॉइंट्स हो गए। चलो अब हमने, आप देख रहे हो हमने इतने बड़े बड़े पैरा पढ़ लिए और हमने सिर्फ तीन लाइनें लिखी हैं, ऐसे बनते हैं नोट्स। चलिए फर्दर आरबीआई का जो गोल्ड रिजर्व है has a strategic importance domestically. Domestically हमारे लिए भी बड़ा इंपॉर्टेंट है वो। Working closely with the government, RBI can use this gold to manage the local gold prices, especially as a consumer demand for gold-backed investment like exchange traded funds grows in India.
तो डोमेस्टिकली भी हम जो है गोल्ड के प्राइसेस को मेंटेन कर सकते हैं अगर हमारे पास गोल्ड है तो। By maintaining a robust supply of gold within the country, RBI contributes to a stronger and more resilient bullion market that benefit both the national economy and the individual investor. ठीक है, सो ये डोमेस्टिक एक जो है इसका फायदा है। Now the logistic of RBI removing sorry moving gold from London, आपको ये पढ़ के ही समझ आ जाना चाहिए कि ये शायद आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। फॉर अ स्टूडेंट क्या इंपॉर्टेंट है कि जी गोल्ड में ऐसा क्या है कि हम गोल्ड इसको ला, ला, ला रहे हैं और, और अपने देश में हमें वापस क्यों लाने की ज़रूरत पड़ रही है, और गोल्ड ओवरऑल, अ, में ऐसा क्या रीज़न है कि हम उसको इकट्ठा कर रहे हैं। सो, ये क्वेश्चंस आपके लिए ज़्यादा ज़रूरी होने चाहिए, ना कि ये कि लाने में या इधर उधर शिफ्ट करने में खर्चा कितना आया, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। तो मैं इसको स्किप कर सकती हूँ ईजिली, कितना खर्चा आया, कितने पैसे लगे इधर उधर करने में, वो मेरे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। हाँ, कुछ यहाँ पर और फैक्ट्स दिए हुए हैं वो आप याद रख सकते हो, ठीक है। अच्छा, एक, एक यहाँ पर ना फायदा भी दिया हुआ है। ऑथर कह रहा है कि जी बैंक ऑफ इंग्लैंड में गोल्ड रखने से यहाँ पर हमें जो फायदा हो रहा था वो ये था कि हमें जो है एक्सेस मिल रहा था to the London bullion market which offers unmatched liquidity. By keeping the gold in London, RBI जो है, आरबीआई के पास काइंड ऑफ एक्सेस था into this market with ease of मतलब ट्रेडिंग, स्वैप्स और तरीके के ट्रांजैक्शंस भी आसानी से हो पा रहे थे। This ease of access and immediate liquidity has historically made the UK a prime location for the storing reserves. सिर्फ इंडिया ही नहीं, बहुत सारे यूके अपने, अ, जो यूके की जो वेबसाइट है ये जहां पर रिजर्व रखता है उस पर प्राउडली लिखता है कि हम सबसे ज़्यादा गोल्ड जो है इकट्ठा करके रखते हैं अलग-अलग देशों से, क्योंकि बहुत ज़्यादा लिक्विडिटी प्रोवाइड करते हैं ये, लोगों को सेफ डेफिनेटली लगता है, बहुत ज़्यादा ऑप्शंस है कि वहाँ से ट्रेडिंग के ऑप्शंस हो सकते हैं, वहीं के वहीं बेशक आप खरीदो और रख दो, इस तरीके के भी है। RBI move to increase its domestic gold reserve from 8.1 in March to 9.3 of its foreign exchange holding by the end of September indicates a broader shift in its risk management approach. कहता है कि जी आठ, एट पॉइंट वन परसेंट जो है गोल्ड रिजर्व हमारा था, अभी हम उसको 9.3 कर रहे हैं, और ये इसलिए है तो ताकि हमारा जो है बेटर गोल्ड हम मैनेज कर पाएं और रिस्क कम से कम ले, ठीक है। वाइल यूके का storage services have long been seen as secure, as such UK में आज तक कोई प्रॉब्लम नहीं आई है कि यूके में से किसी ने, वो प्राउडली लिखते हैं कि कभी कोई हमारा सोना चोरी भी नहीं हुआ है, ठीक है। बट ठीक है, the freezing of Russian assets, मैंने बोला ना कि कहीं ना कहीं इसका रीजन ये भी है, रशिया यूक्रेन वॉर हुई तो यूएस के पास जो रशियन, रशिया के एसेट्स रखे हुए थे, रशिया, रशिया ने बोल, अ, यूएस ने बोला नहीं देंगे जाओ, ठीक है। तो ये तो खैर गलत किया, रशिया का एसेट रखा होता है यूएसए के पास, रशिया यूक्रेन वॉर हुई, अब यूएसए यूक्रेन को सपोर्ट कर रहे हैं, रशिया के अगेंस्ट है, यूएसए ने बोला नहीं देंगे जाओ तुम्हारे एसेट्स। अब कल को ऐसे यूके ने बोल दिया कि हमारे पास तुम्हारा सोना रखा हो नहीं देंगे जाओ, तो हम अपना घर लेके आ रहे हैं, ठीक है, ओके।
चलिए क्वेश्चन ये है बड़ा important, why RBI keep some gold abroad. वैसे तो एक लाइन में मैं आंसर दे चुकी हूँ सेफ्टी के लिए, फिर भी रीड करते हैं। Despite the benefit of domestic storage, domestic storage पे है बेनिफिट, ठीक है, अपने देश में अपना सोना अपने पास होगा। देयर आर प्रैक्टिकल रीजन कि आरबीआई जो है उसको बाहर रखता है। Gold store overseas can be easily traded, हम उसको आसानी से ट्रेड कर सकते हैं, स्वैप कर सकते हैं, ठीक है, और यूज्ड एज अ कोलेट्रल, उसको गिरवी रख सकते हैं, which provide flexibility for the central banks जैसे RBI. Additionally, as RBI often buys gold from international markets, हम बाहर से भी तो सोना खरीदते हैं, बाहर का खरीद के बाहर के बाहर रख दिया, वो भी एक फायदा है। ओवरसीज स्टोरेज जो है बड़ी हेल्प आती है इस चीज में, ठीक है। In an interconnected financial world, this ability to manoeuvre quickly, है ना, मतलब फटाफट फटाफट सारा काम हो गया, ये बिजनेस में बड़ा हेल्प करता है। Yet international storage is not without risk. Recent freezes जो रिसेंटली रशिया के साथ हुए हैं, ये सबसे बड़ा रीजन है कि हम उसको वापस लेकर आ रहे हैं। तो I hope आपको समझ आ गया होगा कि ये सारा सीन, ये सारी जो सिचुएशन है ये क्या है। और हमने इतना बड़ा अराउंड अराउंड थाउजेंड वर्ड्स पढ़ लिया और थाउजेंड वर्ड में मैंने बस आपको तीन चीज़ें लिखवाई हैं। तो अब आपको समझ आया, इसमें हमारा प्रीलिम्स और मेंस और इंटरव्यू के लिए हमें पूरा आर्टिकल समझ आ गया, मेंस के लिए भी पॉइंट मिल गए, प्रीलिम्स के लिए भी पॉइंट मिल गए। तीन लाइन में पूरा हजार वर्ड हमने समराइज कर लिया। This is art of note making. आप अपने खुद के नोट्स बनाइए, अभी आपके पास टाइम है। Let's say अगर आप आरबीआई की तैयारी कर रहे हैं तो बेस्ट टाइम है कि आप अखबार पढ़ो, चीज़ों को एनालाइज करो प्रॉपरली, चीज़ों के रीजन समझो और उनको अपनी लैंग्वेज में, अपने शब्दों में छोटा छोटा करके नोट्स बनाइए इस तरीके से। ऐसे नोट्स जो आपके प्रीलिम्स और मेन्स दोनों में काम आएंगे। यही आज का जो है मेरा आपके लिए एक सजेशन होगा। I hope ये एनालिसिस आपको पसंद आया हो। एक और चीज़ ज़्यादा से ज़्यादा बोलना चाहती हूँ कि इस तरीके के मैं एक चीज़ सोच रही हूँ कि जो भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं, एडिटोरियल्स हैं, ओपिनियंस हैं, आर्टिकल्स हैं, वो इस तरीके से आपके साथ डिस्कस करना शुरू कर दूँ और कैसे नोट्स बनाने हैं, उससे क्या इंपॉर्टेंट है नोट मेकिंग, वो भी आपको साथ के साथ बताते रहूँ। इन शॉर्ट आज के जैसे और भी सेशंस में चाहती हूँ जो भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है जो आपके एग्जाम रिलेटेड है वो लेकर आऊँ, बट उसके लिए जितने ज़्यादा कॉमेंट्स होंगे आज के सेशन के नीचे, जितनी ज़्यादा डिमांड होगी, है ना, इकोनॉमी है, डिमांड सप्लाई के रूल पर काम करता है, तो जितनी ज़्यादा डिमांड होगी उसके बेसिस पर मैं डेफिनेटली एक सीरीज काइंड ऑफ शुरू करने वाली हूँ एडिटोरियल, जिसमें इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स हम पढ़ेंगे। But for that do comment as many as you can, ताकि मुझे भी पता चले कि डिमांड कितनी है, ठीक है, डिमांड के हिसाब से सप्लाई करेंगे। All right, thank you so much everyone. एक और चीज़ जाते जाते बताना चाहती हूँ, हमारा जो आरबीआई का बैच है जो कि ऑलरेडी छः तारीख को शुरू हो चुका है, वो एक बार फटाफट दिखा देती हूँ। अगर आप सीरियस कैंडिडेट हैं और आप जो है आरबीआई की तैयारी कर रहे हैं, 2025 में देना चाहते हैं, तो adda247 का एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिए, रेगुलेटरी बॉडी सेलेक्ट कीजिए, आरबीआई ग्रेड बी क्लिक कीजिए and this is the batch mission 2025, ठीक है। यहाँ पर आप जब बाय नाउ पर क्लिक करेंगे, Y six seven four Y six seven four, ठीक है। ये कोड है जो आपको यूज़ करना है, जिससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा इस बैच पे या फिर किसी भी बैच पे जो भी आपको खरीदना हो, वाई सिक्स सेवन फोर यूज़ कीजिएगा। इसमें बाकी क्लासेस शुरू हो चुकी हैं। मेरी क्लासेस अट्ठारह तारीख से शुरू होंगी, अट्ठारह यानी अट्ठारह नवंबर से शुरू होंगी, आई थिंक मंडे है उस दिन, तब से शुरू होंगी, ठीक है। बाकी और क्लासेस शुरू हो चुकी हैं। Thank you so much everyone, bye bye and take care, have a happy Sunday. <clears throat>